ओम शांति। हम सभी इस सृष्टि की महान आत्माएँ, जिम्मेदार आत्माएँ हैं। भगवान ने स्वयं हमें विश्व कल्याण का काम दिया है। हम सृष्टि की सभी धर्मों की आत्माओं के पूर्वज भी हैं। रियलाइज करें इस सत्य को कि हमारे एक एक संकल्प का प्रभाव संसार की हर आत्मा तक पहुंचता है, प्रकृति तक पहुंचता है, जीव जंतुओं तक पहुंचता है। इसलिए हमें सावधान होना है कि हमारा एक एक संकल्प महान हो, कल्याणकारी हो, शुभ भावनाओं से भरा हुआ हो। इस बात पे सभी बहुत ध्यान देंगे। हम ये भी जानते हैं कि हमारे संकल्प हमें ही सबसे ज़्यादा प्रभावित करते हैं। अगर हमारे मन में कुछ भी निगेटिव संकल्प है, किसी के लिए घृणा, ईर्ष्या, द्वेष है, बदले की भावना है, कुछ क्रोध है, तो वो हमें बहुत नुकसान पहुंचाते हैं, हमारी इनर पावर्स को नष्ट करते हैं। इसलिए अपने संकल्पों पर बहुत ध्यान देना है। हमारा एक एक संकल्प ऐसा हो जो सभी आत्माओं के लिए शुभ भावनाओं से भरा हो, उसमें बहुत शक्ति हो, ताकि संकल्प ही बहुतों का कल्याण करे। जो मनुष्य अपने संकल्पों के महत्व को समझता है, वो अपने संकल्पों को महान बना देता है। मैं सदैव बाबा की एक बात याद दिलाता हूँ कि हमारी शुभ भावनाएँ दूसरों के लिए छत्र छाया का काम करती हैं। हमारी शुभ भावनाएँ कोई साधारण चीज नहीं है, इष्ट देव देवियों की शुभ भावनाएँ हैं। विचार करें, कोई भक्त किसी देवी के मंदिर में जाता हो और उसे बता दिया जाए कि देवी तो तुम पर मेहरबान है, तुम्हारे लिए सदा ही श्रेष्ठ भावना रखती है, कल्याण की कामना करती है, तो वो व्यक्ति, वो भक्त कितना आनंदित हो जाएगा, निश्चिंत भी हो जाएगा। हम सब भी इस बात पर ध्यान दें।
हम भी तो सबके इष्ट देव और देवियाँ हैं, हम भी सब पर राजी हैं। बाबा ने मुरली में कहा, तुम सबके सच्चे मित्र हो। चिंतन करें इस बात पर, हमें सबके सच्चे मित्र बन जाना है। बहुत सुंदर शब्द हैं बाबा के। जब भगवान हमारा मित्र बना है आकर, तो हम भी सबके सच्चे मित्र बन जाएँ, सबका कल्याण करने वाले बन जाएँ। अब विचार करें, हम नहीं सबका कल्याण करेंगे तो कौन करेगा? लोग भगवान को पुकारते हैं, हे भगवान दुख हरो, ये समस्या मिटाओ, चैन दो। और भगवान अपने बच्चों को कहते हैं, अब इन्हें मदद करो, इन्हें सकाश दो, इनके दुख हरो, इनको निश्चिंत करो। तो हमें सबके लिए सकाश भेजनी है, वाइब्रेशंस भेजने हैं। संसार में दुख अशांति बढ़ता ही जा रहा है, भय बढ़ रहा है, भय के कारण बहुत लोग मर रहे हैं। जैसा आप सुनते होंगे, कोरोना से लोग कम मर रहे हैं, भय से ज़्यादा मर रहे हैं। हमें खुद भी निर्भय होना है और सबको भी निर्भय होने के लिए वाइब्रेशंस देने हैं, ताकि जीवन में कोई महामारी आ जाए, संसार में कोई बड़ी परिस्थितियाँ आ जाएँ, हम स्वयं को समर्थ पाएं। सभी लोग समस्याओं का सामना करने के लिए तैयार रहें, घबराएं नहीं। तो आइए हम अपने संकल्पों को शुभ भावनाओं से भरें, प्योरिटी से भरें, अपने स्वमान को बहुत ज़्यादा बढ़ाएं, ताकि हमारा हर संकल्प कल्याणकारी हो, दूसरों को मदद करने वाला हो, दूसरों को राहत देने वाला हो। तब हम बाबा के सच्चे कार्यकर्ता कहलाएँगे और संसार के मित्र बन जाएँगे। ओम शांति।